गोड इवनिंग, मैं आविनिकमार सिंग, डारेक्टर प्लेटफर्म एजुकेशन सेंटर प्राइबेट लिम्टेड पतना यह अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, जस्ट समझे कि एक तरह सी एक कॉमर्सियल वीडियो है कॉमर्सियल इस उदेश से, कि जैसे हमारा कोचिंग पतना में चल रहा है, यहां इतने सारे बच्चे आते हैं और निश्चित रूप से बच्चों का जो नीड है, तो हमारा प्रियास होता है कि जैसे भी हो बच्चों को अपना जो बेस्ट फैकल्टी है, उनके माध्याम से बच्चों का नीड हम पूरा का पुरा कर पाएं क्यों कि जो आप चाहते हैं, अगर उसको हम दे पाएंगे, आप जो अपना लक्च तैक किये हुए हैं, अगर उसको हम पूरा कर पाएंगे, तभी आप यहाँ अमारे पास आते हैं और यह हमसे आप आसा रखते हैं क्योंकि पटना कभी आईएगा देखिएगा बाहर में हमारा ओफिस के बाहर या रोड पर एक बोर्ड तक नहीं लगा हुआ है फिर भी इतने सारे बच्चे यहां पड़ते हैं तो जरूर एक विश्वास है प्लेटफॉर्म पर यहां के फैकल्टी पर और निश्चित रूप से उतना हम मेहनत करते हैं कि जो आप हमारे उपर भी ट्रस्ट किये हैं उसको हम पूरा कर पाएं और इसी विश्वास से आप हम हमारे पास आते हैं क्योंकि हम लाख एड कर दें परचार परसार कर दें अगर आपका रिजल्ट नहीं हो पाए और जिस उद्दे से यहां है उसकी पूर्ती नहीं हो पाएं तो हमको नहीं लगता है कि आप दुबारा से खुद आईएगा या किसी को आने दीजिएगा अग हम चाहते हैं कि लेकिन इस करी में हम लगतार पाते हैं कि बहुत सारे आइसे भी बच्चे हैं जो कि आर्थिक रूप से कमजोर हैं सब बच्चों के बस की बात नहीं है वो पटना करके या यहां आ करके बाहर से यहां रह करके इतना महागा कॉस्ट पड़ता है कोचिंग का करया है या रहने का खरक्चों जाता है। तो सारे बच्चे ऑफर्ट नहीं कर सकते हैं मन क्चेते हैं और थी कर सकते हैं. का ने ररा तो ऐसला उसका चाहरी योकोजोती होता है गik会ज Tillबर होता है। तो उसी करी में पहले इसी 22 अपरील से हमारा सबसे पहले बियार के कुछ अलग-अलग जिले में हमारा ब्रांच स्टार्ट हो रहा है जो भी यहां फेकल्टी पर आते हैं यह पूरा का पूरा क्लासेस आपको उस सहर में भी वहां पर इस एड्रेस पर भी पूरा का पूरा मिल जाएगा और हम चाहते हैं कि अगर आप संतुस्ट होते हैं तभी एड्मिशन का प्रोसेस आप वहां से बढ़ाएंगे अगर आप संतुस्ट नहीं है तो कोई जरूरी नहीं है कि आपको वहां पर जोइन करना ही करना है कोई दिकत नहीं है आप संतुस्ट होंगे और इसी करी में कुछ-कुछ हम यूट्यूब पर भी उन सारे टीचर का वीडियो भी उपलगद हम यहां से कराएंगे जिससे कि आपको पता चल पाए यह जो फेकल्टी यहां पराएंगे तो किस तरह का पराई करा पाएंगे तरह से सीलेवस के एकाउडिंग तीन से सारे तीन मेहने का वी तीन मेहने का प्रॉक्स का यह वैज होगा और हंडेट परसेंट इसका लाब निश्ची तुरूप सापको घर बैठे वहां पर आपके लोकल सहर में मिल पाएगा और पांच ब्रांच अभी हमारा स्टार्ट हो और भी आसान हो जाएगा क्योंकि इसका समझे कि एक तरह से जो ब्रांच भी हम डाल रहे हैं एकदम मीनिमम कोस्ट पर एक्स्टा हम कुछ भी ले रहे हैं कोस्ट उसमें जितना आपका लागत बन परेगा जो आप सिस्टम लगाएंगे जितना भी एक्यूपमेंट आपका लगेगा तो सिर्फ उसी का कोस्ट आपको बहन करना है तो जिनको भी फ्रेंचाइस रिलेटेड अगर आपको जरुत मासूस हो तो यहां के हमारा जो यह सेक्शन देखते हैं विवेक भारती जी उनसे आप संपर्क कर सकते हैं उनका मोबाइल नमर डवल एट फाइप वन ज इसक्स विवेक भारती जी इनसे संपर्क किया जा सकता है और पहला बैच हमारा यह 22 अपरील से स्टार्ट होगा तो हमारा पहला प्रांच रांची में स्टार्ट होगा जारकंड में इसका एड्रेस है नियर काली मंदीर अपोजिट गैलेक्सिया मॉल रातू रोड रांची वहाँ के डिरेक्टर नीरज दुवेदी जी हैं इनका मोबाइल नंबर है 930-840-9023 और इनका दूसरा मोबाइल नंबर है 8210-85-3234 इसके अलावा गया में हमारा दूसरा ब्रांच है गया ब्रांच गया में इसका एड्रेस है लॉड बुद्धा कंप्लेक्स बाइपास डांडी बागमोर गया और यहां के डिरेक्टर है अभिशेक बरमाजी इनका मोबाइल नंबर है 620-471-2489 620-471-2489 अभिशेक बरमाजी इनसे संपर्किया जा सकता है आप एड्रेस पर बातें पहुंच करकर देख सकते हैं इसके बाद मुझपरपूर ब्रांच यहां है गौशाला चौक नियर गौशाला गेट डियन पब्लिक स्कूल मुझपरपूर इनका देव नरायन जी है यहां के डारेक्टर इनका मोबाइल नंबर है इसके अलाब आपका हजारी बाग में ब्रांच है हजारी बाग का एड्रेस है स्याम सत्ती कंप्लेक्स स्याम सत्ती कंप्लेक्स बंसी लाल चौक हजारी बाग यहां बिजय कुमार डारेक्टर है इनका मोबाइल नंबर है इसके अलाब दूसरा मोबाइल नंबर है खंडक पार बिहार सरीफ नालंदा यहां के डारेक्टर है बिकाश कुमार इनका मोबाइल नंबर है 930-43-933-45 930-43-933-45 और दूसरा मोबाइल नंबर है 9162-940-411 तो यह पाँच प्रांच हमारा 22 अप्रेल से स्टार्ट होगा कोई दिक्कत नहीं है जिनको सब का नीड एक जैसा नहीं है जिनको भी महसूस हो कि हम वहाँ पर रह करके जिस सहर का भी हम एड्रेस दिये हैं प्लेटफर्म का फैकल्टी का लाब उठा सकते हैं तो निश्चित रूप से वहाँ आप जा करके पहले एक सब्ता क्लास करके देखें उसके बाद आप एड्मिशन का प्रोसेस स्टार्ट करें वहाँ आप इसका डिटेल बाब कर सकते हैं और इसके अलावे भी और टेस्ट टेस्ट का लाइब डिसकसर बहुत सारे बेवस्ता हैं धिरे धिरे इसमें हम एड्मिशन करने जा रहे हैं जिससे कि 100% आपको इसका लाव हो पाए धन्यवाद Mr. Pluck